हलो फ्रेंड बहुत बहुत स्वागत थे आप सभी का हमारे सिटूर चैनल में और अभी हम मौझूद है वारांसी के दशासुमेगाट पे और वैसे तो हमारे देश में हिंदु धर्म से जुड़ी ऐसी कई जगह हैं जो कि रहस्मई तो हैं ही साथ ही साथ दिल्चस्म और हैरा अज़ते भी बताया जाता है कि यह वही घाट है जहां पर 365 दिन तक आग जलती रहती है और यह भी कहा जाता है कि यहां पर दासंसकार कराने से व्यक्ति की आत्मा को मोख्ष के प्राप्ति होती है तो आईए चलते हैं उस घाट को हम देखते हैं और क्या-क्या खासियत है गाट की हम आपको ये भी बताते हैं और अभी आप देख पा रहे होंगे अभी हम आ चुके हैं मरकंडिका घाट पे और मरकंडिका घाट वरांसी में गंगा नदी के तड़ पर इस्थित एक प्रसिद घाट है और एक मानता के अनुसार माता पार्वती जी का कंट फूल यहां माता पार्वती जी के पार्थिव शरीय का अंतिम संसकार इसी जगह पे किया गया था और इसी कारण इसे महासमसान भी कहते हैं और यी भी कहा जाता है कि एक कथा अनुसार यहां पे भगवान विश्नु ने हजारों वर्स तक इसी घाट पर भगवान शियो के अरादना की और विश्णु जी ने स्यू जी से वर्दान मागा कि स्रिस्टी के विनास के समय भी कासी को नस्ट न किया जाएं और भग्मान श्यू और माता पारवती विश्णु जी के प्रातना से प्रसन होकर यहां आये थें तभी से मानता है कि यहां मोश की प्राप्ती होती है तो वहीं ऐसा भी कहा जाता है कि भग्मान विश्णु ने स्विर पारवती के लिए यहां इसनान कुंड का निर्मान किया था और इसी कुंड में जब माता पारवती नहा रही थी तो उनके कान का कुंडल खो गया था और अभी से इस घाट का नाम मरगंडी का घाट पढ़ गया है और ये चीजे मैंने आपको तो पहले भी बता दी थी और मोश की चाह रखने वाला इंसान जीवन के अंतिम पड़ाओं पे यहां आने की कामना एक बार तो जरूर ही करता है और सबसे ज़्यादा हैरान कर देने वाल कर यहां पे नृत करती है और यह कारकरम चेतर नौराद की सत्मी की रात में होता है और सामने से आप देख रहे होंगे यहां पे अगोरी बाबा बैठे हैं जो कि जलती चिताओं के सामने यहां पे साधना कर रहे हैं और ऐसा माना जाता है कि ऐसा करने से उनकी जो शक्तिया वो बढ़ती रहती हैं तो यह है यहां का कुछ नजारा जो कि आप देख रहे हैं और यह कारकरम चिद्र नौराद के सत्मी की रात में होता है महा समसान पर अनूठी साधना के परंपरा समसान नाथ महसो का हिस्सा है मौत के मातम के बीच वो नास्ति गाती हैं और नास्ति हुए वो इश्वर से प्रात्ना करती हैं कि उनको अगले जनम में ऐसा जीवन न मिले और ये परंपरा अकबरकाल के आमेर की राजा हवाई मान सिंग के समय से सुरू होकर अब तक चली आ रही है और मान सिंग ने ही 1585 में मरकंडिका घाट पर मंदिर का निर्मान कराया था और बात करें इस घाट की तो यहां पर 24 गंटे चिताएं जलती रहती हैं और यहां पर अगने समाब तो होती ही दूसरी चिता में आग लगा दी जाती है और वैसे तो लोग समसान घाट में आना नहीं चाहते हैं पर यहां पर देश विदेश से लोग इस घाट का दर्शन करने के लिए आते हैं और इसी घाट पर ही ऐसा एसास होता है कि जीवन का अंतिम सत्य यही है और यह समसान घाट का दर्श जो कि आप देख पा रहे होंगे और यह आकास में उरते हुए प्यारे प्यारे पक्षी जो कि बहुत ही खूबसरत लगता है ऐसा नजारा और वैसे कहा जाता है कि समसान घाट पर यहाँ पर लड़कियों को नहीं आना चाहिए लेकिन मेरा मानना है कि यहाँ पर कोई भी आ सकता है काशी में डरने वाली कोई बाती नहीं है क्योंकि समसान घाट पर भूत नहीं भोले नाथ जी रहते हैं और यहां पे तमाम लड़के लड़कियां बचचे सब आते हैं और जो आप यहां पे भीड देक रहे हैं यह परीजनों की कम BD यहां पे देखने वालों की जो भीड हैं वो काफिचा जाता है तो बहार से जो लोग आते हैं वो यहां पर जीवन की सच्चाई को भी देखना चाहते हैं कि मतलब हम हर समय रोते रहते हैं, लड़ते रहते हैं, पैसा, करियर और ना जाने किस चीजों के लिए हम अपनी पुरी जिंदेगी तबाह कर देते हैं लेकिन जो अंतिम सच्चाई है न यही है, एक समय के बाद सारी चीजे खतम हो जाती हैं और यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर लगतार सो आ रहे हैं और बात करें, यहां पर सो की तो ऐसा कभी हुआ ही नहीं कि यहां पर कभी जो अगनी है कभी शान्त हुई हो यहाँ पे 300 पैसर दिन 24-200 घंटे चाहे गर्मी हो बरसात हो ठंडी हो किसी भी समय में आप जब भी आएंगे तब आप देखेंगे कि चिताय जल रही हो भी एक नहीं कई-कई चिताय यहाँ पे जलती हैं और यह भी है यहाँ पे दिन भर में यहाँ पे 100-500 यहाँ पे 100 रोज ह जलते हैं यहाँ पे दूर दूर से लोग आते हैं मरने की इच्छा से क्योंकि उनको पता है कि हम यहीं पे मरेंगे तभी हमें मुख के प्राप्ति होगी क्योंकि यहाँ पे बाबा भुलेनात का वरदान है और यहाँ पे जो डूम जाती परिवार जो रहते हैं पहली पांच लकडी वही सो को देते हैं उसके बाद यहां पे यहां पे जलाया जाता है और यहां पे आप देख सकते हैं कुछ लोग समसान खाट पे ही खाना भी बना रहे हैं और इन्हीं चिता के लकडियों पे वो अपना जो भी खाना बना रहे हैं उसको सेकेंगे यहां पे देख सकते ह यहां पर बाटी बनाया जाहरा रहा है और इसी चिताओं की लकडियों पर बाटी को सेखेंगे फिर सारे लोग खाएंगे और आज भी जो डोम राजा का परिवार है आज भी इन summarize लाकडियों से उनके घर में खाना बनता है और वो लोग अराम से खाते भी हैं और सामने कर काम करते हैं वो भी खा लेते हैं और जो नाव चलाते हैं जो नाविक हैं वो भी खा लेते हैं और जो डूम परिवार के जो लोग हैं वो भी खाते हैं तो यहां पर किसी भी तरह का यह नहीं सोचते हैं कि कैसे बना है क्या है मतलब किसी भी परकार का इन्हें कोई आपती न रही हैं और इस घाट पे जितने भी दुकाने हैं लकडी की वह चौबीसों घंटे खुली रहती हैं क्योंकि मरकंडी का घाट पे चौबीसों घंटे यहां पे चीजे चलती रहती हैं शौदा का काम होता रहता इस वज़े से सारी दुकाने भी खुली रहती हैं और यहां पे क हर चीज को क्लियर देख पाएं और इसी घाट के जस्ट बगल में है काशी विशनात कोरिडोर और वहां पे भी बनाया गया है मुमक्षु भवन जिसका नाम है वैदनाद भवन और मुमक्षु भवन वो भवन होता है जिसमें लोग अपनी मौत का इंतिजार करते हैं अगर ए और आज की मेरी वीडियो सिर्फ यहीं तक डर नहीं उससे काल का जो भक्त हो महा काल का हर हर महाद